डिले नहीं देखने मिलता Gyro में ना, डिले नहीं देखने को मिलता। और ये आप इस टाइम मेरे हैंड में देख सकते हैं Infinix Note 11pro G96, इसमें चिपसेट हमें गेमिंग देखने को मिलती है। Pubg मैंने इसमें जो है वो ऑलरेडी तौर पे डाउनलोड करके रखी है। आज की इस वीडियो में जो है मैं इसका प्रॉपर Pubg test करने वाला हूँ। इस पे हम Pubg प्ले करके देखेंगे, साथ साथ इसका हीटिंग Test भी हम करने वाले हैं कि इसका टेम्परेचर क्या रहने वाला है गेमिंग के दौरान। <clears throat> अगर मैं इस टाइम इसकी बैटरी की बात करूँ तो फिफ्टी परसेंट यहाँ पे हमें इसकी बैटरी देखने को मिल जाती है। साथ साथ इसका battery drain test भी हो जाएगा कि इसकी बैटरी ड्रेनिंग क्या परफॉर्मेंस है। तो इस टाइम मैं इसके अगर बैक का टेम्परेचर चेक करूँ तो यहाँ पे 22 डिग्री टेम्परेचर यहाँ पे देखने को मिलता है। एज यूजुअल अगर मैं बात करूँ तो विंटर शुरू हो चुका है, इसका टेम्परेचर बढ़ना तो नहीं चाहिए क्योंकि ठंड है, ठंड में मोबाइल हीट नहीं होती इतनी जल्दी, अच्छी खासी ठंड है यहाँ पर। तो इस टाइम अगर मैं फ्रंट साइड का इसका टेम्परेचर देखूँ तो फ्रंट साइड का जो है वो 23 डिग्री यहाँ पे हमें टेम्परेचर देखने को मिलता है। तो 23 डिग्री टेम्परेचर था, 22 बैक का था, 50% इसकी बैटरी है। यहाँ पर हम Pubg को करते हैं इस पर स्टार्ट। इससे पहले मैं इसमें कर लेता हूँ अपने वाईफाई को ऑन। तो वाईफाई कनेक्ट हो चुका है हमारा इस पे। तो यहाँ पे मैं Pubg को कर लेता हूँ प्ले। Pubg, Pubg प्ले करने में देखते हैं कितना टाइम लेता है। स्क्रीन पे थोड़ी डस्ट वगैरह थी जो कि मैंने सोचा ऑन प्ले करने से पहले मैं इसको भी साफ कर लूँ। तो बहरहाल यहाँ पे टाइमिंग रिकॉर्ड चल रही है तो मैं कोई वीडियो पॉज वगैरह भी नहीं करूँगा, सीधा सा आपके सामने ऑन होगा और आप देखिएगा कि कितना टाइम लेता है। फिलहाल गेम तो हमारी मिनट में हो चुकी है ऑन, तो यहाँ पर गेम हो चुकी है प्ले। तो इसको हम ओके कर लेते हैं। ओके करने के बाद तो सारी चीज़ें जो भी हैं वो ख़त्म कर लेते हैं इस तरह से, ठीक है। Brightness, so guys T F T unit में जो सी सबसे गंदी चीज़ लगती है ना वो मुझे यही लगती है कि अगर तो टी एफ टी यूनिट हो डिवाइस इसका तो उसका ब्राइटनेस जो लेवल है वो अच्छा होना चाहिए। जैसे कि टी एफ टी है ना तो इसका ब्राइटनेस इतना ब्राइट नहीं आप कह सकते कि इतना ब्राइट नहीं है इसमें कि हमें इजीली तौर पे आप वीडियोस में भी आप देख सकते हैं, इतना कोई मज़े का नहीं हमें शो हो रहा है यहाँ पे। और मैं सबसे पहले इसमें एक टी डी एम प्ले करके देखूंगा कि टी डी एम में क्या परफॉर्मेंस इसकी रहने वाली है, और साथ साथ जो है ना इसके मैं ग्राफिक्स वगैरह भी इसी में आपको दिखाऊंगा कि इसके ग्राफिक क्या देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे टी डी एम की मैच मेकिंग जो है वो हमारी हो रही है और ये स्टार्ट हो चुका है टी डी एम। तो साउंड वॉल्यूम इसका फुल कर लेते हैं।
तो अगर मैं ग्राफिक वाइज बात करूं तो स्मूथ अल्ट्रा पे सपोर्ट कर रहा है, बैलेंस के साथ अल्ट्रा आ रहा है, एचडी के साथ हाई पे आ जाता है। तो यहाँ पे स्मूथ अल्ट्रा के साथ हम इसको प्ले कर लेते हैं। Gyro की परफॉर्मेंस की बेस्ट है, Gyro ऑलवेज का ऑप्शन इसमें हमें देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं हमारा game.
Expired! Dead! The blue team is unstoppable! The blue team is in the lead. The blue team is unstoppable! Killing spree for the blue team! Dead! Target down! No mercy! Reloading! Nice shot! The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable! Enemy down! Target down! Cover me!
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win! The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable!
Blue team victory.
So guys ये था इसमें एक टीडीएम का गेम प्ले जो कि आपके सामने यहाँ पे मैंने शेयर कर दिया, ठीक है। अब एक टीडीएम का गेम प्ले था, पहले 10-12 किल हो चुके थे, टीमें आपस में लड़ रही थी, ठीक है, जब मैं इसमें इंटर हुआ। अगर मैं इसके इस टाइम टेम्परेचर की बात करूं तो जो टेम्परेचर ही 26 पे चला गया है गाइस। 23 फ्रंट का था, 22 बैक का था। बैक का जो टेम्परेचर है वो चला गया 27 पे और 28 दिखा रहा है, 27 28 पे चला। तो यहाँ पे जो बैक का टेम्परेचर है वो 27 पे चला गया है और जो फ्रंट का टेम्परेचर है वो भी 27 पे है। तो ठंड में भी एक गेमिंग के दौरान हल्का सा हीट हुआ है, या पहले मोबाइल बिल्कुल ऑफ पड़ी रही है सारी नाइट, शायद इस वजह से भी ये इशू हमें देखने को मिला। वरना 22 से टेम्परेचर कन्वर्ट हो गया, इसका चला गया 27 पे। अगर मैं बैटरी की बात करूं तो भाई 50% बैटरी थी, अब इस टाइम जो इसकी बैटरी आपको उम्मीद है कि शो हो रही होगी यहाँ पे 48% यहाँ पे बैटरी इसकी रह गई है, ठीक है। यानी कि एक टीडीएम के मैच में 2% इसने बैटरी गिरा दी। ये था एक टीडीएम का गेम प्ले जो कि मैंने आपके सामने शेयर किया। अब इसमें हम प्ले करके देखेंगे एक लिविक, लिविक पे प्ले करके देखते हैं उसकी क्या परफॉर्मेंस इसमें रहने वाली है। तो स्टार्ट करते हैं हम लिविक का मैच।
अगर मैं Gyro की परफॉर्मेंस की बात करूँ तो Gyro परफॉर्मेंस बिल्कुल बेस्ट है, किसी किस्म का इसमें हमें डिले नहीं देखने मिलता। Gyro में ना डिले नहीं देखने को मिलता, तो आप देख सकते हैं डिले नहीं देखने को मिलता। स्मूथ अल्ट्रा के ग्राफिक ठीक है, सपोर्ट कर रहा है अच्छे तरीके से। बस एज यूजुअल अगर मैं बात करूं इससे पहले डिवाइसेस के, जैसे कि नोट 8 आया था Pubg के हिसाब से भाई अभी तक इतनी तगड़ी डिवाइस नहीं निकाली Infinix ने। तो यहाँ पर मैं इसको आईपैड व्यू बना लेता हूँ, एडवांस थर्ड पर्सन, ये आईपैड व्यू बना लिया इसको हमने यहाँ पे। ये दिया पिछवाड़े में।
तो भाई ये था गेम प्ले जो कि आपके सामने मैंने यहाँ पे कर दिया शेयर। सो गाइस यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको दिखाया, इसका जो टेम्परेचर था ना वो 34, 33 बैक का इस टाइम शो कर रहा है। और फ्रंट साइड की बात करूं तो फ्रंट का टेम्परेचर भी 33 यहाँ पे शो कर रहा है, 7 डिग्री फ्रंट का।
सो गाइस यहाँ पर अगर मैं इसके हीटिंग की बात करूँ तो इतना कोई हीट नहीं हो रहा, नॉर्मल सा हीट है क्योंकि वो डिवाइस बिल्कुल ठंडी थी जिसे मैंने इस पर गेम स्टार्ट की थी। ठीक है, 27 पे गया, उसके बाद अब ये 33 का इसका टेम्परेचर आ गया। बैटरी की बात करें तो 43% इसकी बैटरी रिमेनिंग बचती है, जबकि हमने टी डी एम खत्म किया था जब वह 48% थी। तो बैटरी टाइमिंग भी बहुत अच्छी है। बहरहाल आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे लेटर वाली एक फ्रेश वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।